हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं जो कि Provisional merit list से रिलेटेड है। दोस्तों आप में से जिन दोस्तों ने Parvaaz स्कीम के लिए अप्लाई किया था तो उनके लिए Provisional Selection लिस्ट जो है वो अनाउंस कर दी गई है, जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये मेरिट लिस्ट जो है ये NEET और JEE के एस्पिरेंट्स के लिए निकाली गई है। तो जो एस्पिरेंट्स इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप स्कोर की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो टॉप स्कोर रहा है वो 96.54 रहा है। और अगर हम बॉटम स्कोर की बात करें जो इसमें टोटल बच्चे फ़िलहाल जिनकी Provisional Selection लिस्ट आई है ये तकरीबन 1400 के करीब बच्चों की Provisional Selection लिस्ट आई है। तो लास्ट में आप देख रहे हैं 1410 और जो लास्ट स्कोर रहा है वो 22.02 रहा है। तो जिन्होंने इसको क्वालिफाई किया है तो उनके सामने पी क्यू लिखा आएगा, यानी प्रोविजनली क्वालिफाइड। और जिन बच्चों के सामने रिज़ल्ट के सामने में एन क्यू लिखा हुआ है तो इसका मतलब है नॉट क्वालिफाइड। कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप ज़रूर याद रखेंगे कि जिन बच्चों ने इस टेस्ट को क्वालिफाई किया है उनको फ़िज़िकल काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है और साथ में इनको ये डॉक्यूमेंट साथ रखने होंगे, जिनमें DOB, tenth marksheet, twelfth marksheet, domicile certificate, income certificate और फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ आपको साथ रखना होगा। तो बाकी जो इम्पोर्टेंट डिटेल्स हैं वो इस पीडीएफ में दी गई है। मैं चाहूँगा कि आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करें और जो बाकी इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं काउंसलिंग के लिए वो आप अच्छे से पढ़ें। तो लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इसको डाउनलोड करने के लिए। तो दोस्तों ये थी एक इम्पोर्टेंट अपडेट Parvaaz के Provisional Selection लिस्ट से रिलेटेड जो कि JEE और NEET के लिए आई है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं ये वीडियो को करता हूँ एंड। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।